Welcome back, तो हम बढ़ रहे थे गार्डनर की ती और गार्डनर की ते regarde की त्योडी में सारी तरह की इंचलेश्च पड़ दी अब एक क्वेर्डनर की त्योडी तो भाद में जाके 8 तरह की इंचलेश्च दी और वो आठी फाइनल करती, तो अभी अगर question आता है gardener की theory, कि according कितनी तरह की intelligence है, answer होगा 8, बढ़ हाँ, 9 intelligence उसने propose कर रखे, तो अगर question आता है gardener में कितनी intelligences दे रखी हैं, तो होगा 9, और अगर आता है कितनी final हैं, तो होगा 8, तो दे रखी हैं 9, बढ़ 8 को उसने भी final माना है, और 9 भी अभी research based है, मदब research उस्पे चल रही है, आगे देखते हैं कितनी research भो करता है, बट gardener की theory के अगर हम और बात करें, तो अब हमें पढ़ना है gardener की theory की क्या school applications है, कैसे इसको school में बढ़ाई किया जा सकते हैं, और gardener की theory की क्या criticism है, तो अब स्टार्ट करते हैं gardener की theory की educational implications and criticism, क्या है educational implications, किस बात को, क्या ऐसा important है gardener की theory में जो हम इसको education में use करते हैं, तो तीन point है बहुत important वाले first point, gardener की theory directly and indirectly दोनों तरहें से stress देती है individual difference के concept है, कि gardener की theory में आता है, कि लोग अलग अलग तरहें से समझदार होते हैं, लोग अलग अलग तरहें से intelligent होते हैं, तो individual difference इसके concept पे gardener ने stress दिया है, तो gardener मानता है कि हर बच्चा एक नहीं तो दूसरी तरहें से intelligent हो सकता है, तो gardener की theory में आता है, mentally related अलग अलग तरहें से intelligent हो सकते हैं, तो gardener मानता है कि हर कोई अलग तरहें से intelligent है, तो हम यह नहीं कह सकते कि एक बच्चा intelligent है और दूसरा बच्चा intelligent नहीं है, हमें पहचानना है कि बच्चा कि तरहें से intelligent हैं, तो Gardner की थेओरी इंडिवीड़ डिफरेंस के concept पे stress देती है इस point से दूसरा, जब आप class में पढ़ा रहे हो तो आपको अब इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको class में पढ़ाते हो इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको यूज़ करना है differentiated differentiated instruction क्या है differentiated instruction इसको मैं simple language में कहूं तो multiple तरीकों का यूज़ करते होए पढ़ाना तो आप पढ़ाने के लिए एक नहीं कई सारी तरीके यूज़ करोगे अलग अलगतर है के तरीके यूज़ करोगे यह है differentiated instruction आपका भी group बनाओगे कभी individual पढ़ाओगे जो group पहरे से आपने बनाया थे उनको भी change करते रहोगे time के साथ उनमें change लाते रहोगे activity के according groups में change लाओगे activity के according method यूज़ करोगे तो there will always be change हमेशा change लाते रहोगे आप पढ़ाने के तरीके में तो पढ़ाने का तरीका instruction और differentiated मतलब अलग-अलग तरीकों से पढ़ाते रहो तो आप क्लास पे पढ़ाने के लागर example दे रहो तो example एक नहीं कई तरह है के दो अलग-अलग field से दो वो differentiated instruction है पढ़ाने के आप groupings कर रहो तो groupings को भी change करते रहो वो differentiated instruction है पढ़ाने के तरीके में constantly change लाते रहना ताकि सभी बच्चों की अवशकताओं को हम पूरा कर सकें ताकि सभी बच्चों के सीखने के तरीके के according हम उनको सिखा सकें यह हैं differentiated instruction फिर जब हम बच्चों को आखेंगे जब हम उनको जाचेंगे तब भी हमें बहुत सारे तरीके यूज़ करने है multiple multiple modes of assessment multiple modes of assessment तो गाड़नर की थियोरी इस बात पर भी stress देते हैं कि हम जब बच्चों को आँके उनका आँक लर्ण करें उनका assessment करें तो भी हम बहुत सारे तरीके यूज़ करें क्योंकि बच्चे अलग अलग हैं तो एक बच्चा एक तरह से अच्छा है, दूसरा बच्चा दूसरी तरह से अच्छा है तीतरा बच्चा तीतरी तरह से अच्छा है तो हम सरफ एक तरीके पे dependent नहीं रहेंगे, हम बहुत सारे तरिकों का यूज करेंगे, बच्चों की abilities को पहलचानने के लिए, उनका आंपलन करने के लिए, ठीक, तो ये है तीन points, जो की Gardner की theory के educational implications कहे जा सकते हैं, बड़ ये तरिक गाड़नर की theory की नहीं, हर multiple intelligence की theory के implications है, और हर multiple intelligence की theory इन तीनों points पर stress देती है, ठीक है, तो ये थे educational implications, अब हम बात करते हैं Gardner की theory को क्यों criticize किया गया, किस बात को लेकर Gardner की आलोचना की जाती है, criticism, बहुत सारे criticism है Gardner की theory के, जो की आपस में, बहुत ही सारे जुड़े को अभी हैं, तो पहले दो criticism काफी हम तक जुड़े हैं, वो ये हैं कि Gardner की theory research based नहीं है, तो पहला criticism हम ये कह सकते हैं, less empirical support, less empirical support, ध्यान से देखे वर्ट है less, ऐसा नहीं कि बिल्कुल भी empirical support नहीं है, empirical मतलब होता है experience में, तो इसकी theory experience में देखी जा सकती है, बढ़ हमने पढ़ा support के हैं, तरफ जो हमें real life में दिखते हैं, जो हमें अनुभव में दिखते हैं, बढ़ ऐसे support बहुत कम हैं, और theory के लिए ऐसे support थोड़े जादा होने चाहिए, ठीक है, कोई नहीं, theory develop करने का दूसरा तरीका होता है psychology में, और वो होता है laboratory, laboratory में test, problem ये है, गाड़नर की theory के लिए कोई laboratory experiment ये test अविलेबल नहीं है, no lab tests are there, तो कोई test नहीं है, कोई laboratory test नहीं है, कोई ऐसा experiment नहीं है कि हम गाड़नर की theory को guyify कर सके, आप ऐसा नहीं कर सकते कि कुछ बच्चों को lab में लेका ये research करने के लिए, कि दिमाग के एक हिस्से पर चोट आने पर दूसरे हिस्सों पर क्या effect पड़ता है, तो lab में लाकि आपने बच्चे के दिमाग के एक हिस्से पर हथारी से चोट कर दिया और चेक करने दूसरे हिस्सों की intelligence गई की नहीं गई, तो ऐसा legal भी नहीं है और ऐसा बहुत अच्छा भी नहीं है, ऐसा करना, दूसरा कोई natural test अभी लेबल नहीं है, तो हम ऐसा कुछ करी भी सकते हैं, गार्टनर की थिओरी को लेबरेटरी में verify कर सके कि हाँ ये सही है या नहीं है, तो ये दोनों इसकी research से जोड़े error हैं और वो इसने हैं क्योंकि गार्टनर की थिओरी research based नहीं है, गार्टनर की थिओरी assumption based है, इसके लिए research नहीं की गई है, ठीक, तीसरा criticism, गार्टनर के लिए जो कहा जाता है कि इसने एक कमी छोड़ दी, इसने बोला, intelligences are not interrelated, बट देखा गया, intelligences are actually interrelated, तो intelligences जो है, वो आपस में interrelated हैं, बट गार्टनर कहता है, आपस में interrelated नहीं है, दोनों intelligence बिलकुल अलग-अलग है, और उन दो का आपस में कुछ लेना देना देना नहीं है, तीन भी आपस में अलग-अलग है, तीनों के आपस में कुछ लेना देना देना नहीं है, जबकि देखा गया है, अगर आप एक अच्छे architect बनना चाहते हो, तो आपको spatial intelligence चाहिए, बट at the same time, आपको mathematical logical intelligence भी चाहिए, अगर आप एक अच्छे painter बनना चाहते हो, तो आपको bodily kinetic intelligence चाहिए, बट at the same time, आपको spatial intelligence भी चाहिए, अब A.R.R.R.バイman है, जो की बहुत अच्छा music composer है, बट स्कों उस्तिरफ music नहीं compose करता है, वो lyrics भी लिखता है, तो उसकी verbal linguistic intelligence और compose, जो music compose करता है, यह दोनों आपस में एक दूसरे को help करती है, तो intelligences आपस में एक दूसरे को help करती हैं, उनको unrelated माना है जबकि ये आपस में interrelated है ठेक है next Gardner की theory में 8 है intelligence is final बट 9 उसमें propose कर रखी बट initially उसमें 7 दी थी तो भाई यह चल के आ रहा है पहले तुम 7 बोल रहे हो फिर तुम 8 बोल रहे हो फिर तुम 9 बोल रहे हो तो Gardner ने जो number of intelligences बताए है उसका कोई आधार नहीं है और यहीं है criticism कि ये जो Gardner ने typing बटाइप्स बताए है intelligences के वो है arbitrarily arbitrarily classification arbitrarily classification क्या होता है कि Gardner ने जो बहुत सारे types के intelligences बताए है वो उसकी मन मरजी की है मन चाहा मैंने बोल दिया 8 है मेरा मन की है नहीं 9 है तो 9 बोल दिया उसके पीछे कोई आधार नहीं है तो Gardner की theory में जो classification है कि 8 या 9 या 7 तरह की है वो उसका जो मन की है उसमें बोला उसके पीछे कोई आधार नहीं है जबकि theory में जो भी types बताए जाते हैं उसके पीछे आधार होता है, उसके पीछे आधार बता जाते हैं, और Gardiner यहां पे पूरी तरह से फेल रहा है, आधार बताने में कि क्यों 8 तरह की intelligence है, या क्यों 9 तरह की intelligence है, और इसके लागा को और नंबर क्यों नहीं है, वो ने नहीं बता पाया, ठीक है, फिर बहुत सारे psychologist मानते हैं कि जिस चीज को Gardiner intelligence कह रहा है, वो actually intelligence नहीं है, वो talent है, तो बहुत सारे psychologist को क्या मानते हैं, इंसान के अंदर छुपे हुए talent है, intelligence नहीं है, ऐसा Gardiner मानता है, ठीक है, sorry Gardiner और psychologist मानते हैं, हला कि इस criticism का education में और इन सारे criticism का education में कोई impact नहीं पढ़ा है, ये सारे pure psychology के criticism है, education से इंका कोई लेना देना नहीं है, बड़ क्योंकि question इन पे आते हैं, इसमें आपको पढ़ा रहा है, तो बहुत सारे psychologist को talent मानते हैं, जैसे example लेते हैं, एक बच्चा ब बड़ा intelligent बच्चा है, क्योंकि intelligence की traditional definition सरफ पढ़ाई लिखाई से जुड़ी है, तो इसलिए बहुत सारे लोग जिसको ये intelligences बोल रहा है, like music को, sports को, लोगों को समझने को, लोग उसको talent होते हैं, सारे psychologists इस बात प्रेदरी नहीं है, कि ये चीज़ें intelligence में count होती हैं, ठेक है last criticism, Gardner की theory में general intelligence जैसी कोई चीज़ नहीं है, general intelligence, या दूसरे शब्दों में हम इसको कहें, तो इसमें g-factor को ignore कर दिया है, तो Gardner की theory में general intelligence जैसी कोई चीज़ नहीं है, आपने सारी intelligence देखे और आपने देखा mathematics की बात हो रही है, special ability की बात हो रही है, language की बात हो रही है, और body की movement को control करने की बात हो रही है, बट एक general intelligence यहां बोले general ability होती है, जैसे कि आपको जगह के नाम याद रहते हैं, आपको श intelligence जैसा कोई concept नहीं है, general intelligence में g-factor का concept हम spearman की theory में पढ़ें के बहुत चोटी सी theory है, तो Gardner ने अपकी theory में इसको पूरी तरह से ignore कर दिया है, यह भी इसका criticism है, तो यह है Gardner की theory के criticism बहुत सारे, और यह है Gardner की theory की educational implications, यहां में खत्म होती है Gardner की theory, जो की intelligence में हमें जो theory पढ आए है, तो आपको इस theory बहुत अच्छे से करनी है, इसका जितने point में ने cover की है, वो आपको करनी है, और आगर आप intelligence के बार में और पढ़ना चाहते हो, तो आप कहां से पढ़ सकते हो, वो भी मैं आपको बतायता हम, NCRT psychology class 12 chapter 2, तो psychology की जो NCRT book है, class 12 की, sorry, उसका chapter 1 आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है, class 12, NCRT psychology chapter 1, वो पूरा chapter intelligence से जोड़ा है, वो पूरा chapter आपको पढ़ना है, बहुत अच्छे से पढ़ना है, आपको और काफी कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है, तो आप पढ़िए intelligence के बार में यहां तक, मिलते हैं आप से आगे की videos में, आपको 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 आपक